एक्ने स्कार ट्रीट्मेंट बहुत से लोगों को परिशान करते हैं और एक्ने स्कार्ड Suddenlyจะ काफी के होते हैं। बॉक्स कार स्कार हो जाते हैं, रोलिंग स्कार हो जाते हैं, जो अट्रोफिक स्कार है ना वो सबसे ज्यादा डिफिकल्ट होते हैं ठीक करने, क्योंकि उसमें स्किन के नीचे फैट पैड भी खतम हो जाता है, और अट्रोफिय हो जाते हैं, स्किन की भी स्किन की सारी लेर पि ऐसे कि मैंने आपको बताया कि कम्बिनेशन ट्रीटमेंट से इन स्कार्स से अच्छे से निजात पाई जा सकती है तो आज हम ऐसे ही पेशन्ट करने जा रहे हैं हमारे पास बैंगलोर से आये हैं और वी विल बी डूइंग एम एम एन आर एफ एम एन आर एफ करेंगे इनकी और इस से इनके जो नीचे गया हुए खड़ें हैं उन में से रीग्रोथ होगी उसके बाद हम करेंगे डर्मा रोलर फिर अल्टरा थेरपी फिर रेडियो फ्रिक्वेंसी तो ये सारे परसीजियर हम करेंगे CO2 लेजर इस केस में हम नहीं करेंगे क्योंकि इनको डर है कि विकाज ये हमारे पास जवान है एर फोर्स से तो इनको डर है क्योंकि इनकी ट्रेनिंग धूप में होती है तो उसको हम थोड़ा आवाइड करेंगे ताकि P.I.H. की प्रॉब्लम ना हो, हाइपर पिग्रमेंटेशन वगरा ना हो, तो उसको थोड़ा आवाइड करने के लिए हम बाकी सारे प्रसीजर करेंगे और इनका रिजल्ट अच्छा आजाता है और अगर आपको भी एकने के स्कार्ज की चिकन पॉक्स के स्कार की पुराने स्कार्ज की प्रॉब्लम है तो आप हम से समपर्क कर सकते हैं मेरा नाम है डॉक्टर शाम सुंदर गोहिल कायकल प्लेजर क्लिनिक बठिंडारोड शुरी मुक्ससा पंजाबसी में बोल रहा हूँ और हमारा वट्सेप कॉंटेक्ट नमबर है 9256693566 धनिवाद